नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का NEET SHASTRA के इस ऑनलाइन काउंसलिंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं डॉक्टर प्रतीक सिंह। इस वीडियो से बनाने से पहले या वीडियो में जो मुझे बातें करनी है उस बातें को करने से पहले एक छोटी सी बात आपसे आपने बस यही रखना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश में सबसे पहले आज से तीन महीने पहले काउंसलिंग जब स्टार्ट भी नहीं हुई थी, जब नीट का एप्लीकेशन फॉर्म आया था, फॉर्म फिलिंग चल रही थी, एडमिट कार्ड वगैरह आ रहा था, तब मैंने बोला था कि उत्तर प्रदेश में इस साल थर्टीन मेडिकल कॉलेजेस जो हैं वो आ जाएंगे। बहुत लोगों ने उस पर फिर गालियाँ दी, आ, बच्चों ने तो नहीं लेकिन अदर यूट्यूब चैनल्स ने कि झूठ बोल रहा हूँ मैं या मैं गलत इन्फॉर्मेशन स्प्रेड कर रहा हूँ। फिर कुछ टाइम बाद हुआ, दो महीने बाद उसके आ, ऐसा हुआ कि उत्तर प्रदेश में सात मेडिकल कॉलेजेस आ गए, जिनमें पाँच में आपकी हंड्रेड सीट्स हैं और दो में आपकी फिफ्टी फिफ्टी सीट्स थी। उसके बाद भी मैंने कहा कि रिमेनिंग मेडिकल कॉलेजेस भी आ जाएंगे। और आज अब ये आज सुबह हिंदुस्तान न्यूज़ में ये न्यूज़ आर्टिकल आया। न्यूज़ आर्टिकल तो गलत हो नहीं सकता ना, और जो यूट्यूब चैनल्स बोल रहे थे कि सीट्स नहीं बढ़ेंगी, मैं फालतू वीडियो बना रहा हूँ, मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड कर रहा हूँ, आज वो खुद इस पर वीडियो बना रहे हैं, मेरे से पहले इस चीज़ को कवर कर रहे हैं। मेरे पास टाइम नहीं मिला इसको सुबह सुबह कवर करने का, इसको वीडियो बनाने का, तो मैं रात में आया हूँ इसके वीडियो लेके। ये हिंदुस्तान न्यूज़ का आज ही का है ये। आप देखो, पांच मेडिकल कॉलेजों को सशर्त मान्यता जल्द, सशर्त मान्यता मतलब कि कंफर्म्ड इनको जो है परमिशन मिल जाएगा। ध्यान से देखना, थोड़ा सा पढ़ना। मैंने बताया था ट्वेंटी फर्स्ट को जो प्रेजेंटेशन है, मीटिंग है, तो स्वास्थ्य मंत्रालय मतलब हेल्थ मिनिस्ट्री के सामने इन कॉलेजेस ने अपनी मीटिंग्स को प्रेजेंट किया, जिसमें से पांच मेडिकल कॉलेजेस का तो कंफर्म है हंड्रेड परसेंट कि वो आ जाएंगे। छह बचे थे, पांच तो कंफर्म आ चुके, एक बच रहा है सोनभद्र मेडिकल कॉलेज का। वहां पे भी यही दिक्कत है कि फैकल्टीज अभी वहां पे ज्वाइन नहीं कर पाई हैं प्रॉपर तरीके से, तो हो सकता है वो एक कॉलेज रह जाए। तेरह में से बारह कॉलेज जरूर आ जाएंगे। और रिमेनिंग जो दो मेडिकल कॉलेज हैं, कानपुर देहात और ललितपुर, जिसमें पचास सीट्स हैं, ध्यान से पढ़ना, साथ ही कानपुर देहात व ललितपुर में भी सीटें पचास से सौ किए जाने की भी स्वास्थ्य मंत्रालय तैयार हो गया है। तैयार हो गया है मतलब परमिशन दे दिया, अभी ऑफिशियल जितनी जल्दी हो जाए उतना अच्छा है। थोड़ी देर पहले यूपी डीजीएमई का एक ट्वीट भी आया है ललितपुर के लिए कि हंड्रेड सीट्स हो गई हैं वहां पे, तो रिमेनिंग कॉलेजेस भी जल्द आ जाएंगे और हंड्रेड सीट्स भी कानपुर देहात और ललितपुर में हो जाएंगी। एक कॉलेज इसमें बच रहा है Sonbhadra medical college, GMC Sonbhadra autonomous medical college, वो ऐड हो जाता है तो थर्टीन के थर्टीन होते हैं। उसके अलावा नहीं तो आप देख लो यहाँ पे, इसमें चंदौली, कौशाम्बी, गोंडा, लखीमपुर खीरी व औरैया के स्वशासी राज्य चिकित्सा महाविद्यालय शामिल हैं। सोनभद्र में मानक से बहुत कम स्टाफ के कारण फिर से मान्यता में पेंच फंस सकता है। यह संकेत नई दिल्ली में स्वास्थ्य मंत्रालय में हुई बैठक के बाद मिले हैं। सभी मेडिकल कॉलेजों व राज्य सरकार से अंडरटेकिंग मांगी गई है। अंडरटेकिंग मांगा गया उनसे, उसको अंडरटेकिंग सबमिट करेंगे, अपना प्रोजेक्शन वगैरह देंगे और फिर इनको एनएमसी जो है वो परमिशन दे देगा। अब एक चीज समझना बच्चों कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ही, इससे यूपी की Cutoff बहुत लो जाएगी।
बट एक चीज़ मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो मार्क्स, जिन बच्चों के मार्क्स अच्छा हैं डेफिनेटली वो कॉलेजेस लेंगे। इस साल नीट का जैसा सिनेरियो था, जो हाई Cutoff नीट के एग्जाम में इतनी धांधली हुई, उसकी वजह से कम से कम ये न्यूज़ कुछ बच्चों को तो रिलीफ दे रही है। एटलीस्ट विदाउट गेटिंग फिर से ड्रॉप लेना, without getting a medical seat drop लेने से अच्छा है अगर आप अभी फ्रेशर नहीं हो, आपको बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो चुका है, तो इन कॉलेजेस में भी आप एडमिशन लेके डेफिनेटली MBBS कर सकते हो। MBBS is just UG course. मैं खुद अभी MBBS कर रहा हूँ, फाइनल ईयर है मेरा। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि कोई भी स्टूडेंट कहीं से भी MBBS करता है, it's all about the degree, it's not about the college. तो आपको कहीं से भी MBBS मिले, आप MBBS सीट उठा लो, पीजी के लिए प्रिपरेशन करो, वो आपको लाइफ में बहुत आगे एक्सपोजर देगा, एक्सपीरियंस देगा। UG, as far as UG is concern, कोई मेडिकल कॉलेज होता है कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं डालता, पेशेंट एक्सपोजर में फर्क आ सकता है, क्लिनिक्स में फर्क आ सकता है, बट अगर आप खुद खुद अगर आप इसमें बहुत ज़्यादा कोशिश करोगे, खुद प्रैक्टिस करोगे, तो आप हॉस्पिटल तो आपके पास है ही ना कॉलेज में, आप खुद जाके वहाँ सीख लो, अपने जेआर से, अपने एसआर से, अपने प्रोफेसर से, आप खुद उनके पीछे चले जाओ कि नहीं सर मुझे सिखाओ, क्लास में तो ये चीज़ नहीं बताई जा रही है लेकिन आप बताओ, और आप सीख जाओगे। जब नीट की तैयारी करते हैं, ऐसा थोड़ी कि जो बच्चा इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट्स में पढ़ रहा है सिर्फ वही सेलेक्ट होता है। बहुत से बच्चे ऑनलाइन मीडियम से भी पढ़ के सेलेक्ट हो जाते हैं, बहुत से बच्चे सेल्फ स्टडी करके भी सेलेक्ट हो जाते हैं, बहुत से बच्चे इंडिविजुअली टीचर से पढ़ के भी सेलेक्ट हो जाते हैं, बहुत से बच्चे बहुत छोटी छोटी कोचिंग से भी सेलेक्ट होते हैं, वो भी डॉक्टर बनेंगे। तो MBBS कॉलेज में जब जाते हो तो ये माइंडसेट क्यों तुम्हारा चेंज हो जाता है कि अगर मैं टॉप के एम्स में नहीं पढ़ूंगा तो मैं अच्छा डॉक्टर नहीं बन पाऊंगा। It's all about your hard work and it's all about your dedication. इस वीडियो में इतना ही। एक चीज मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को खत्म करने से पहले कि कमेंट्स में प्लीज एक बार कुछ भी अच्छा लिख के जाना जिससे मुझे बहुत अच्छा फील हो, क्योंकि पिछले तीन महीनों से लगातार मैंने तो ऑनलाइन मेरी बुलिंग हुई है इस बारे में, बहुत बुलिंग किया है आप लोगों ने, आप लोगों ने नहीं तो बाकी अदर यूट्यूबर्स ने किया है। तो प्लीज़ कमेंट्स में बस कुछ अच्छा लिख के चले जाना, ये गुड न्यूज़ कैसी लगी ये बता देना, और बस चैनल को प्यार देते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है WhatsApp Channel का, उसको फॉलो करिए। Thank you so much.